Hello everyone, welcome to study IQ. Study IQ के इस वीडियो में मैं भाग एक पेश करूंगा September के फर्स्ट वीक के करंट अफेयर का, एक September से सात September. लेकिन याद रखिए क्वेश्चन का नंबर 200 से ज़्यादा हो गया था तो मैंने इसको दो भागों में बांटा है। ये है भाग एक, इसमें मैं लगभग हंड्रेड क्वेश्चन कवर करूंगा। अगर आप SSC CGL, bank PO या UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे पेन ड्राइव कोर्सेज उपलब्ध हैं। आप study I Q dot com पर जाकर या इन दिए हुए तीन नंबर में से कोई भी एक नंबर डायल करके इन्हें खरीद सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। जो हमारा पर्यावरण मंत्रालय है उन्होंने टीचर्स डे यानी शिक्षक दिवस के उपलक्ष्य में एक क्विज लॉन्च किया। इस क्विज का नाम क्या है? ये दो चरणों में क्विज होगा। इसका पहला भाग इसी साल और दूसरा भाग अगले साल होगा। सेकेंड फेज 2018 में होगा। इसका नाम है प्रकृति खोज। प्रकृति खोज। एक और बात, हमारे जो एनवायरमेंट मिनिस्टर थे वो थे अनिल माधव दवे, जिनका निधन हो गया था। उसके बाद डॉक्टर हर्षवर्धन को परमानेंट चार्ज दे दिया गया है। तो अब environment minister forest and climate change के लिए है doctor Harshvardhan. International Hindu conference अभी अभी कहां पर हुई? यह कॉन्फ्रेंस हुई काठमांडू में। याद रखिए नेपाल जो है उसमें बहुत ज़्यादा हिंदू हैं और दुनिया का एकमात्र पहले हिंदू कंट्री बोलते थे, लेकिन बाद में उन्होंने सेक्युलर कॉन्स्टिट्यूशन को अडॉप्ट कर लिया था। अब आपसे ये पूछ सकते हैं कि इंटरनेशनल हिंदू कॉन्फ्रेंस का थीम क्या था? तो इसका थीम था एमर्जिंग स्पिरिचुअलिज्म, यानी कि जो स्पिरिचुअलिज्म आध्यात्म का आगमन है, रेनेसां ऑफ हिंदुइज्म, हिंदुइज्म का पुनर्जागरण, ये था इसका थीम। मैं रिपीट कर देता हूं, emerging spiritualism, renaissance of Hinduism, Hinduism का पुनर्जागरण। अब आपके लिए आज का पहला सवाल, आप ये बताइए कि जो मोहन भागवत हैं ये भारत में कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के हेड हैं? ये कमेंट्स में लिख के बताइए। हमारा जो खेल मंत्रालय है उसने अप्रूव करा है एक thirteen member empowered steering committee, ये बनाई है एक, जिसमें तेरह मेंबर हैं। इस कमेटी का मैंडेट कब तक काम करने का है? ये कमेटी काम करेगी दिसंबर 2020 तक, दिसंबर 2020 तक। और ये बनाई गई है अभिनव बिंद्रा के कहने पर। अभिनव बिंद्रा एक टास्क फोर्स के हेड हैं और अभिनव बिंद्रा ने 2008 का जो ओलंपिक खेल हुए थे बीजिंग में, उसमें गोल्ड मेडल जीता था और आज तक भारत के इतिहास में एकमात्र खिलाड़ी हैं जिन्होंने इंडिविजुअली गोल्ड मेडल जीता है। तो ये इसके हेड हैं और इनके कहने पे ये कमेटी बनाई गई है और पर्पस वही है कि भारत के खिलाड़ी किस तरह से ओलंपिक खेलों में पदक ला सकते हैं, क्योंकि 2020 में ओलंपिक खेल कहां पे होंगे? टोक्यो में होंगे। और 2024 में कहां होंगे? पेरिस में। और 2028 में होंगे लॉस एंजलिस अमेरिका के अंदर। पहला प्रोजेक्ट जो फंड किया न्यू डेवलपमेंट बैंक ने 76 मिलियन डॉलर का, उसने अपना ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया है कहां पर? देखिए न्यू डेवलपमेंट बैंक बोलते हैं ब्रिक्स बैंक को। इसमें पांच देश हैं, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। ब्रिक्स की मीटिंग अभी अभी खत्म हुई है जियामिन शहर में चाइना में, और पांचों देशों के जो मुख्य प्रमुख थे वो इसमें आए थे।
ये जो इनका लोन है 76 मिलियन डॉलर का, ये दिया गया है काम स्टार्ट करने के लिए शंघाई में। और दूसरी बात, जो शंघाई है ये चाइना के अंदर है और न्यू डेवलपमेंट बैंक जो है ये भारत को भी लोन दे रहा है। मध्य प्रदेश के अंदर जो गांव हैं उनके अंदर ड्रिंकिंग वाटर सैनिटेशन के लिए ये लोन लगभग 470 मिलियन डॉलर का होगा। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक के हेड हैं केवी कामत। इनमें से कौन सा बैंक है जिसको बेस्ट बैंक का अवार्ड मिला स्मॉल बैंक्स की कैटेगरी में, क्योंकि इसने टेक्नोलॉजी का बहुत अच्छा इस्तेमाल किया वित्तीय समावेश यानी फाइनेंशियल इंक्लूजन के लिए। ये अवार्ड इसे मिला तेरहवें I D R B T banking technology excellence award जो तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में हुए थे। ये, ये बैंक है कर्नाटका बैंक। कर्नाटका बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ हैं mister M S Mahabaleshwar. Very very important, M S Mahabaleshwar. और ये जो बैंक है इसका हेडक्वार्टर है मैंगलोर में, जिसको मैंगलुरु बोलते हैं, मैंगलुरु। इनमें से कौन सा देश है जिसने अपने नए ऑफिशियल्स को चुनना शुरू कर दिया है प्रेसिडेंट राउल कास्ट्रो को रिप्लेस करने के लिए, जो फरवरी 2018 में, अ, रिजाइन करेंगे, स्टेप डाउन करेंगे? ये देश है क्यूबा। क्यूबा की राजधानी है हवाना और क्यूबा की जो करेंसी है वो है पीसो, क्यूबन पीसो। और जो एक, एक और याद रखिए, जो राउल कास्ट्रो हैं ये क्यूबन कम्युनिस्ट पार्टी के हेड हैं। एक और इंपॉर्टेंट लीडर जो एक्सपायर हुए थे फिडेल कैस्ट्रो, ये भी क्यूबा से थे, तो इनके नाम याद रखिए। इनमें से लेटेस्ट रैंसमवेयर कौन सा है जिसके खिलाफ सरकार ने अलर्ट इशू कर दिया है, यानी कि ये कंप्यूटर को, अ, बंद कर देता है और फिर आपसे पैसा मांगता है उसको, उसको खोलने के लिए। ये इसे बोलते हैं फिरौती, रैंसम, रैंसम करता है, यानी एक तरह का फिरौती मांगता है। इसका नाम है Locky, Locky, very very important. International day of charity ये अभी अभी किस दिन मनाया गया? जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस होता है चैरिटी का, ये दिवस मनाया गया 5 सितंबर को। और याद रखिए इसे यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने 2012 में डिक्लेयर किया था, क्योंकि इस दिन जो मदर टेरेसा हैं, जिन्हें नोबेल प्राइज मिला था 1979 में, इन्हें कलकत्ता की संत भी बोलते हैं, इन्हें संत की उपाधि दी गई थी पिछले साल। और, अ, इनका डेथ, अ, डे होता है ये, तो इनकी डेथ एनिवर्सरी होती है तो 5 सितंबर को। तो मदर टेरेसा थी कोलकाता की संत। कितने एडवांस प्राइसिंग एग्रीमेंट यानी एपीए हमारे जो आयकर विभाग है CBDT, central board of direct taxes, उन्होंने अगस्त में साइन किए, अ, इंडियन टैक्स पेयर्स के साथ, जिन्हें, अ, ट्रांसफर प्राइसिंग में स्थायीपन देने के लिए, सर्टेनिटी देने के लिए। टोटल ये साइन किए इन्होंने 4। और किस किस में किए पूछें तो एक किया टेलीकॉम के अंदर, दूसरा किया बैंकिंग में, तीसरा मैन्युफैक्चरिंग में यानी उत्पादन के क्षेत्र में, और चौथा शिक्षा यानी एजुकेशन के क्षेत्र में। टोटल अगर पूछें अब तक कितने हो चुके हैं तो हो चुके हैं 175। और सीबीडीटी के चेयरमैन हैं सुशील चंदर। और हमारा जो इनडायरेक्ट टैक्स का विभाग है उसको बोलते हैं central board of excise and custom, उसके हेड है मिस्टर वनाजा सरना।
मॉर्गन स्टैनली कंपनी के हिसाब से भारत की कितनी ग्रोथ होगी इस फिस्कल के अंदर? इस फिस्कल मतलब क्या है जो चल रहा है अभी 2017-18, जो 1 अप्रैल 2017 से 31 मार्च 2018 तक है, हमारी ग्रोथ होगी 6.7%, 6.7%। और एक बात और, अप्रैल से लेकर जून तक हमारी ग्रोथ कितनी हुई है अगर पूछें, सिर्फ 5.7%। तो ये डिमोनेटाइजेशन की वजह से हुआ है। इनमें से कौन से शहर की मेट्रो है जो शुरू की गई है? ये पहली बार हुआ है इस शहर में मेट्रो आ गई है और इसको हरी झंडी दिखाई इस राज्य के मुख्यमंत्री और गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने। किसकी बात कर रहा हूं मैं? मैं बात कर रहा हूं लखनऊ मेट्रो की। और याद रखिए लखनऊ मेट्रो जो है ये भारत की पहली मेट्रो है जिसके पास अपना खुद का एफएम स्टेशन है, एफएम स्टेशन। और जो दिल्ली मेट्रो है जिसे बोलते हैं DMRC, Delhi metro rail corporation, ये भारत की एकमात्र ग्रीन मेट्रो है, तो ये याद रखिए। और ये अटल बिहारी वाजपेयी जी को डेडिकेट की गई है लखनऊ मेट्रो, और उत्तर प्रदेश के गवर्नर हैं राम नायक। पूर्व स्पोर्ट्स मिनिस्टर विजय गोयल, पूर्व इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि स्पोर्ट्स मिनिस्टर का इंडिपेंडेंट चार्ज दे दिया गया है अब राज्यवर्धन सिंह राठौर को, जिन्होंने 2004 के एथेंस ओलंपिक्स में सिल्वर मेडल जीता था, रजत पदक। और जो एथेंस शहर है ग्रीस की राजधानी है, और यहीं पर हुए थे अठारह सौ छियानवे, यानी सबसे पहले ओलंपिक खेल वो भी एथेंस के अंदर हुए थे। तो विजय गोयल जो है उन्होंने अनाउंस करा है कभी यूथ स्पोर्ट्स सेंटर बनेगा, कहां पर बनेगा? यह बनेगा अलीपुर में, दिल्ली के अंदर। सो आंसर है दिल्ली। इनमें से भारतीय मूल के कौन से बिजनेसमैन हैं जिन्हें नोवार्टिस कंपनी ने अपना सीईओ बनाया है? सीईओ, इनका नाम है वसंत नरसिम्हा, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये रिप्लेस करेंगे जो पूर्व सीईओ हैं जोसेफ जिमेनेज को। समझने वाली बात यह है जो नोवार्टिस कंपनी है ये दुनिया की सबसे बड़ी दवाइयों की कंपनी में से एक है और इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के बाजल शहर के अंदर। Very very important. Bharat ने अभी अभी सबमिट करा एक joint proposal World Trade Organization को, कौन से कंट्री के साथ? भारत यह कह रहा है कि जो ट्रेड डिस्टॉर्टिंग फार्म सब्सिडी होती हैं, जिन्हें बोलते हैं एएमएस या अंबर बॉक्स, उन्हें खत्म कर दिया जाए, जिससे जो बिजनेस है उन्हें प्रोटेक्ट किया जा सके। तो ये भारत ने पेश किया चाइना के साथ जॉइंट प्रपोजल डब्ल्यूटीओ को। याद रखिए जो डेवलप्ड कंट्री हैं उनका 90% से ज्यादा ग्लोबल एएमएस एंटाइटलमेंट है, 160 बिलियन डॉलर से ज्यादा। तो इसीलिए जो, जो अपकमिंग इलेवेंथ मिनिस्टेरियल कॉन्फ्रेंस होगी डब्ल्यूटीओ की, ये भी पूछ सकते हैं कि कहां पे होगी। ये होगी ब्यूनस आयरेस में, जो अर्जेंटीना की राजधानी है, दिसंबर 2017 के अंदर होगी। ये होगी ग्यारहवीं मिनिस्टेरियल कॉन्फ्रेंस जिसे बोलते हैं MC of the WTO. Dumping of waste at which landfill site has been banned by Delhi lieutenant governor Alit Anil Baijal. Delhi के जो गवर्नर हैं अनिल बैजल, उन्होंने कौन सी लैंडफिल साइट है जहां पे कूड़ा कचरा डंप करने पे बैन लगा दिया है? इसका नाम है गाजीपुर। गाजीपुर में क्योंकि अभी अभी जो लैंडफिल था वो खिसक गया था और वहां पे जो ऊंचाई है कूड़े की वो 15 मंजिला इमारत से भी ज़्यादा हो चुकी है और 2002 में ही एक्सपायर हो गया था यहाँ का जो डंपिंग जो प्लान था, लेकिन फिर भी यहाँ पे कंटिन्यूसली डंप किए जा रहे हैं। अभी अभी यहाँ पे एक हाईवे है वो भी खिसक गया था, जिस वजह से दो लोगों की मृत्यु हो गई थी।
भारत और यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन, जिसको बोलते हैं ई एफ टी ए, ये दोनों मिलके इन्होंने अभी अपनी अपनी फ्री जो ट्रेड एग्रीमेंट होता है उसे कंक्लूड किया। आप ये बताइए ई एफ टी ए का हेडक्वार्टर कहाँ है? आपसे सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि भारत ने कौन सी ऑर्गेनाइजेशन के साथ एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किया है, तो इसका हेडक्वार्टर है जनेवा में, और जनेवा है स्विट्जरलैंड में। जनेवा में कई ऑर्गेनाइजेशंस का हेडक्वार्टर है। अब याद रखिए स्विट्जरलैंड की राजधानी जनेवा नहीं है, स्विट्जरलैंड की राजधानी है बर्न, B E R N E, और एक खास पहाड़ भी है यहाँ पे एल्प्स। तो बस इतना याद रखना है। और अगर आपसे पूछें कि इसमें कितने देश हैं, तो इसमें चार देश हैं। किसके अंदर चार देश हैं? मैं ई एफ टी ए की बात कर रहा हूँ, यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन। चार देश हैं, आइसलैंड जिसकी राजधानी है रेकियाविक, दूसरा है, इस कंट्री का नाम आपने शायद ना सुना हो, लाइचेंटेनस्टीन, लाइचेंस्टीन, और नॉर्वे जिसकी राजधानी ओस्लो है, यहाँ के एक इंपॉर्टेंट प्लेयर भी है मैग्नस कार्लसन चेस प्लेयर, और स्विट्जरलैंड। ये चार देश हैं। C I I confederation of Indian industry, तो सी आई आई जो है इन्होंने नेशनल अवार्ड दिए अपने एक्सीलेंस इन एनर्जी मैनेजमेंट। कौन से एयरपोर्ट को दिए? कहने का मतलब कौन से एयरपोर्ट को जो ऊर्जा है उसके अच्छे मैनेजमेंट के लिए अवार्ड मिला है। ये अवार्ड मिला है राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट जो है हैदराबाद में, राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट। और ये भारत का दूसरा एयरपोर्ट है जो कार्बन न्यूट्रल है। भारत का पहला एयरपोर्ट जो कार्बन न्यूट्रल है वो है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट नई दिल्ली के अंदर। इनमें से कौन से राज्य के मुख्यमंत्री ने अभी अभी एक ऑनलाइन पोर्टल दिया है, ऑनलाइन पोर्टल शुरू करा है, ऑनलाइन वेबसाइट शुरू करी है, जिससे जो जनता है उसकी शिकायतों का निवारण हो सके, पब्लिक ग्रीवेंसेस को रिड्रेसल उनका किया जा सके। ये है गोवा। गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पारिकर, अभी अभी चुनाव भी जीते हैं ये। और गोवा की जो गवर्नर है मृदुला सिन्हा है, जो हिंदी साहित्य में जिनका काफी नाम है, तो ये याद रखिए। दुनिया का सबसे पावरफुल एक्सरे लेजर, इसका नाम है European x-ray free electron laser यानी एक्स एफ ई एल। ये अभी अभी शुरू किया गया। कहाँ पे शुरू किया गया? ये शुरू किया गया हैमबर्ग शहर में। हैमबर्ग शहर वही शहर है जहाँ पे जी ट्वेंटी समिट हुआ था इस साल। तो हैमबर्ग शहर, शहर जो है ये जर्मनी के अंदर है और लगभग साढ़े तीन किलोमीटर लंबी सुरंग है यहाँ पे लेजर की। जो पुरातत्व विभाग के लोग हैं यानी आर्कियोलॉजिस्ट हैं, उन्होंने एक बहुत ही पुराना बुद्ध भगवान का मूर्ति खोजी है, जो कहते हैं कि फर्स्ट सेंचुरी एडी की है। फर्स्ट सेंचुरी एडी की है। कहाँ पे खोजी है ये? भारत के अंदर खोजी है ये। और अगर पूछें कहाँ पे, तो ये गांव का नाम है पुतला गुडेम गांव। पुतला मंडल का नाम है अचमपेट और शहर का नाम है गुंटूर। अब आप समझ गए होंगे आंध्र प्रदेश की बात हो रही है। गुंटूर को हम टोबैको शहर भी कहते हैं, तंबाकू, तंबाकू का शहर। तो बस इतना याद रखना है आपको। और एक और बुद्धिस्ट टूरिस्ट स्पॉट है जिसे बोलते हैं घंटासला गांव, ये है कृष्णा डिस्ट्रिक्ट में। इसे 1500 करोड़ रुपए दिए गए हैं अभी अभी इसको डेवलप करने के लिए। तो ये भी पूछ सकते हैं, ये भी बुद्धिस्ट टूरिस्ट स्पॉट है घंटासला गांव, और ये है कृष्णा डिस्ट्रिक्ट में, अगेन आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश के जो गवर्नर हैं वो ही तेलंगाना के गवर्नर हैं, उनका नाम है मिस्टर ई नरसिम्हा। और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री तेलुगु देशम पार्टी के हैं जिनका नाम है चंद्रबाबू नायडू। अब आपसे एक काफी कठिन सवाल पूछता हूं, देखते हैं कौन बता पाता है। तेलुगु देशम पार्टी जो है इसके एक नेता हैं जिन्होंने विमान में बदतमीजी की इस साल। अब आप जानते हैं कल नो फ्लाई पॉलिसी आ गई है, अब जो ये बदतमीजी करने वाले नेता इन पे बैन लगेगा। तो आप ये बताइए उनका नाम क्या है? जैसे शिवसेना के थे रविंद्र गायकवाड़, ऐसे ही तेलुगु देशम पार्टी के भी एक थे, उनका क्या नाम है? कमेंट्स में लिख के बताइए। वो कौन सा कैंपेन है जो केरल के पर्यटन विभाग ने लॉन्च करा है जो मिडल ईस्ट यानी जो गल्फ कंट्री के टूरिस्ट हैं उनको अट्रैक्ट करने के लिए? इसका नाम क्या रखा है? इसका नाम रखा है यल्ला केरला। यल्ला केरला। इसमें बेसिकली ये कहा गया है कि यल्ला का मतलब होता है अरेबिक भाषा में जो मिडल ईस्ट में बोली जाती है, लेट्स गो, चलिए चलते हैं केरला, यल्ला केरला। और इसमें वो ये कह रहे हैं कि जो अरब है कंट्री वहां से सिर्फ चार घंटे लगते हैं केरल तक। सुल्तान अहमद, इनका निधन हो गया। ये कौन सी पॉलिटिकल पार्टी के एमपी थे? ये बहुत ही पॉपुलर थे, तो ये थे तृणमूल कांग्रेस के। अब सवाल हो सकता है डायरेक्ट ना ही पूछें कौन से कॉन्स्टिट्यूएंसी से ये चुनाव लड़ते थे, तो इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है उलूबेरिया। उलूबेरिया पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क याद रखिए, बक्सा नेशनल पार्क, और एक और है गोरुमारा। गोरुमारा और बक्सा। मुख्यमंत्री हैं यहाँ की ममता बनर्जी। इनमें से कौन सी कंपनी है भारत की जिसने स्वीडन की सुरक्षा उपकरण बनाने वाली कंपनी साब, इसके साथ मिलकर मैंने एक अनुबंध किया है, दोनों मिलके ये ग्रिपन फाइटर जेट बनाएंगे भारत के अंदर। क्या नाम है इस? ये कंपनी है Adani, Adani defence system technology, जिसके चेयरमैन है गौतम अदानी। एक बात और याद रखिए, स्वीडन की एक और इंपॉर्टेंट कंपनी है जो न्यूज में रहती है, वो है वोल्वो। वोल्वो कंपनी है स्वीडन की। इनमें से कौन सी कंपनी है जिसने अनवील किया है एक नया विजन प्रोसेसिंग यूनिट जिसका नाम है Movidius Myriad X? Movidius Myriad X ये बेसिकली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक सॉफ्टवेयर है और ये दुनिया का सबसे पहला एसओसी है, यानी सिस्टम ऑन चिप है। तो ये कंपनी है इंटेल। इंटेल। अभी अभी हैवी वाटर बोर्ड के नए चीफ एग्जीक्यूटिव कौन बने हैं? चीफ एग्जीक्यूटिव, इनका नाम है मिस्टर यू कमाची मुदाली। ये एक न्यूक्लियर साइंटिस्ट हैं Indira Gandhi centre for atomic research के अंदर।
अभी अभी भारतीय हॉकी टीम के कोच कौन है जिनका रेजिग्नेशन ले लिया गया है, इनको हटा दिया गया है, इनको सैक कर दिया गया है? ये काफी इंपॉर्टेंट सवाल है। इनका नाम है रोलैंड ऑल्टमैन्स। और जब इनको हटाया गया तो ये कहा गया, इन, इन्होंने ये कहा कि, अ, हम, मुझे इसलिए हटाया गया क्योंकि जो इंडियन हॉकी फेडरेशन है उन्हें रातों रात रिजल्ट चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं रोलैंड ऑल्टमैन। एक और इंपॉर्टेंट सवाल पूछ सकते हैं, नया हॉकी का कोच कौन बना है? तो ये बनी है सजोआर्ड मारिजने। अब ये है कौन? ये भारतीय फीमेल हॉकी टीम की कोच हैं। अब ये मेल हॉकी टीम का एडिशनल चार्ज दे दिया गया इन्हें, यानी भारतीय मेल हॉकी टीम और फीमेल हॉकी टीम की कोच इस वक्त हैं सजोआर्ड मारिजने। अंतरिक्ष वैज्ञानिक पैगी विटसन ये भारत आ गई हैं। कितना टाइम लगा के आई हैं ये अंतरिक्ष में? ये लगा के आई हैं 288 दिन, और ये दुनिया की सबसे ज्यादा सक्सेसफुल एस्ट्रोनॉट है। टोटल 665 दिन इन्होंने अंतरिक्ष में लगाए हैं, स्पेस में लगाए हैं अब तक। इनका वर्ल्ड रिकॉर्ड है दुनिया की सबसे बूढ़ी अंतरिक्ष वैज्ञानिक होने का, 57 साल एज है इनकी, और सबसे एक्सपीरियंस भी है, 10 स्पेस वॉक कर चुकी हैं। और पहले इन्होंने सुनीता विलियम्स का रिकॉर्ड तोड़ा था सबसे ज्यादा स्पेस, स्पेस वॉक्स करने का। और ये पहली महिला है जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को 2 बार कमांड कर चुकी हैं। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पैगी विटसन। इनमें से नीति आयोग के वाइस चेयरमैन कौन बने हैं? पहले अरविंद पंगरिया थे, आप जानते हैं, अब बने हैं राजीव कुमार। और नीति आयोग के सीईओ हैं अमिताभ कांत। और नीति आयोग का प्लानिंग कमीशन का नया नाम है national institution for transforming India, short में नीति आयोग। और नीति आयोग के चेयरमैन है प्रधानमंत्री मोदी। इनमें से कौन सा इंस्टीट्यूट है जिसने लॉन्च करा है? ये इंडिया का टाइम है, ये एक इवेंट है, ये इंडिया का टाइम है। और ये एचआरडी ने इन्हें कहा था कि ये लॉन्च करे, और इस प्लेज का नाम है संकल्प से सिद्धि, संकल्प से सिद्धि। सो एनआईटी रायपुर है ये, NIT Raipur, national institute of technology. अमरीकी कवि जॉन एशबरी, इनका निधन हो गया। इन्हें पुलित्जर प्राइज मिला था कौन सी किताब के लिए, किस चीज के लिए मिला था? इसका नाम था self portrait in a convex mirror, यानी मेरी खुद की मूर्ति कन्वेक्स मिरर के अंदर। इसके लिए इन्हें मिला था पुलित्जर प्राइज। इसके अलावा इन्हें नेशनल ह्यूमैनिटीज मेडल भी मिला था 2011 में राष्ट्रपति ओबामा से। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने कौन से बैंक को ऐड कर दिया है डोमेस्टिक सिस्टमिकली इंपॉर्टेंट बैंक में, या टू बिग टू फेल इस कैटेगरी में? इसमें सिर्फ दो ही बैंक आते थे पहले, एक तो आता था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और दूसरा था आईसीआईसीआई, और अब इसमें आ गया है एचडीएफसी बैंक, जिसके मैनेजिंग डायरेक्टर हैं आदित्य पुरी। आदित्य पुरी। इस लिस्ट को हम बोलते हैं डीएसआईबी। इनमें से कौन सा स्मॉल फाइनेंस बैंक है जिसने अपना बैंकिंग ऑपरेशन स्टार्ट करा है 25 ऑपरेशनल ब्रांचेस के साथ, यानी कौन सा नया स्मॉल फाइनेंस बैंक भारत में अभी स्टार्ट हुआ है? इस बैंक का नाम है फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक। और एक और बात, अगर मैं आपसे पूछूं कौन सा स्मॉल फाइनेंस बैंक है जिसे शेड्यूल्ड बैंक की कैटेगरी में रख दिया है आरबीआई ने, तो वो है Ujjivan, Ujjivan small finance bank.
इनमें से कौन से राज्य की सरकार ने लॉन्च करा है एक हेल्थ स्कीम जिसका नाम है आरोग्य भाग्य? आरोग्य भाग्य, और ये बेसिकली सात पुरानी स्कीम को मिला के उनका विलय करके एक स्कीम लॉन्च करी है। ये लॉन्च करी है कर्नाटक ने। कर्नाटक की राजधानी आप जानते हैं बेंगलुरु है, जहां पे इसरो का हेडक्वार्टर है और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस भी है। मुख्यमंत्री हैं कर्नाटक के सिद्धरमैया, जो अभी काफ़ी उनका क्रिटिसिज्म हो रहा है क्योंकि गौरी लंकेश की गोली मार के हत्या कर दी गई कर्नाटक के अंदर। उनका पूरा नाम था गौरी लंकेश पत्रिके। कर्नाटक में भारत के सबसे ज़्यादा टाइगर हैं और कर्नाटक में इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है जैसे Anshi national park, Dandeli tiger reserve, Kudremukha, फिर यहाँ पे बनरगट्टा, बांदीपुर, नागरहोले, ये सब हैं कर्नाटक में। कर्नाटक में भारत के सबसे ज़्यादा हाथी भी हैं, एलिफेंट भी हैं। ये एलिफेंट सेंसस में रिलीज हुआ था। कर्नाटक के बाद सबसे ज़्यादा हाथी असम में और फिर हैं केरल में। कर्नाटक के बाद सबसे ज़्यादा टाइगर हैं उत्तराखंड में। उत्तराखंड में दो इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं, एक तो जिम कॉर्बेट है जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर है। जिम कॉर्बेट के अलावा यहाँ है गोविंद पशु विहार और वैली ऑफ फ्लावर्स है यहाँ पे, वैली ऑफ फ्लावर्स है। फिर तो इस तरह से उत्तराखंड में है। और उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत और गवर्नर है के के पॉल। अभी अभी किसने आधारशिला रखी जो सोनी प्रोजेक्ट है इसके चौथे लिंक की, link four of the Sone project. तो सोनी क्या है? सौराष्ट्र नर्मदा अवतारण इरिगेशन योजना। मैं रिपीट करता हूं, सौराष्ट्र नर्मदा अवतारण इरिगेशन योजना। नर्मदा नदी निकलती है मध्य प्रदेश में अमरकंटक धाम से, अमरकंटक धाम से जहां से सोन नदी भी निकलती है, ये दोनों नदियां निकलती हैं। और सोन नदी की एक सहायक नदी है जिसका नाम है नॉर्थ कोयल नदी, ये गंगा में मिल जाती है। और नॉर्थ कोयल पे एक डैम बन रहा है जिसे दो राज्य मिलकर बना रहे हैं, बिहार और झारखंड। तो फाउंडेशन स्टोन किसने रखा इसका? रामनाथ कोविंद ने। रामनाथ कोविंद भारत के चौदहवें राष्ट्रपति हैं और पहले बिहार के गवर्नर थे। तो बस इतना याद रखिए इसमें। इनमें से कौन से राज्य का पुलिस डिपार्टमेंट है जिसने अभी अभी एक नई फैसिलिटी इनॉग्रेट करी है, जो कंप्लेन होती हैं वो आप डाउनलोड कर सकते हो डॉक्यूमेंट्स के तौर पे ऑनलाइन। तो ये एक डिजिटल तरह से आप कंप्लेन अपनी फाइल कर सकते हो डॉक्यूमेंट के तौर पर। ये फैसिलिटी दी है तमिलनाडु की सरकार ने। तमिलनाडु में काफ़ी पॉलिटिकल अपहेवल हुआ था, जो एडापड़ी पलनीस्वामी है मुख्यमंत्री और जो ओ पनीरसेल्वम है, इनका अभी मिलन हो गया है आपस में, और पार्टी का नाम है ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुनेत्र कज़ागम यानी ए आई ए डी एम के। और तमिलनाडु के जो तमिलनाडु के जो गवर्नर हैं वो ही गवर्नर है महाराष्ट्र के, इनका नाम है C Vidyasagar Rao. M O R T H Nitin Gadkari, नगर परिवहन मंत्री नितिन गडकरी, इन्होंने लॉन्च करा एक हज़ार इलेक्ट्रॉनिक रिक्शा कौन से शहर के अंदर? ये इन्होंने लॉन्च करा गुरुग्राम में, जो हरियाणा के अंदर है, और डी एम आर सी के साथ मिलके इन्होंने लॉन्च करा है, दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन के साथ मिलके। मेट्रो जो है अर्बन डेवलपमेंट के अंडर आता है। नितिन गडकरी को अभी अभी जो गंगा रिजुविनेशन वाटर रिसोर्सेज की मिनिस्ट्री है वो दे दी गई है उमा भारती से लेकर। उमा भारती और जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट थे संजीव बलिया, दोनों को हटा दिया गया।
इनमें से कौन सा देश है जिसने अभी अभी इंटरनेशनल सोलर अलायंस एग्रीमेंट को रेटिफाई किया है, साइन किया है? अंतर्राष्ट्रीय सोलर अलायंस फ्रांस और इंडिया की दोनों की उससे ये बना था और कॉप 21 के अंदर ये देश है सेशल्स, सेशल्स याद रखिए। और अभी तक India, France, Nauru, Niger, Fiji, Mauritius, Tuvalu और बांग्लादेश, इन्होंने इसको रेटिफाई किया है, तो ये इसका नाइन्थ मेंबर है। और 30 अगस्त को, मैं रिपीट करता हूं, 30 अगस्त को अगर पूछें कौन सा कंट्री इसका नए लेटेस्ट सिग्नेटरी बन गया जिसने साइन किया है, वो है कोस्टा रिका। ये थर्टी नाइन्थ इसका सिग्नेटरी है, थर्टी नाइन्थ। सो इसमें आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अगर पूछें मेंबर, तो मेंबर नाइन्थ मेंबर बना है सेशल्स, ठीक है। और 39 अभी है सिग्नेटरीज, 39 सिग्नेटरीज बना कोस्टारिका। चलिए एक और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे आते हैं। ब्रेक थ्रू लिसन, इसने अभी अभी 15 तरह के रेडियो सिग्नल पिकअप करे हैं। ये प्रोजेक्ट किसने शुरू करा है? ये प्रोजेक्ट शुरू करा है यूरी मिलनर और स्टीफन हॉकिंग ने। 2 और 3 आंसर है, यूरी मिलनर और स्टीफन हॉकिंग। 100 मिलियन डॉलर का ये प्रोजेक्ट है। एक और क्वेश्चन exam में आ सकता है, वो आ सकता है ट्रैपिस्ट 1 सिस्टम किसका है? ट्रैपिस्ट 1, ट्रैपिस्ट 1 है क्या? देखिए दूसरे ग्रहों के ऊपर पानी है, ये खोज लिया है नासा ने और यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने मिलकर। इस प्रोजेक्ट का नाम है ट्रैपिस्ट 1 और जो टेलीस्कोप यूज करा है वो है Hubble space telescope. Edwin Hubble वो व्यक्ति थे जिन्होंने बिग बैंग थ्योरी दी थी। एमओडब्ल्यूआर इसने अनाउंस करा है एक इंटर मिनिस्टेरियल टास्क फोर्स जिससे नमामि गंगे प्रोग्राम, एमओडब्ल्यूआर क्या है? मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज, जल संसाधन का मंत्रालय जो है, और इन्होंने नमामि गंगे मिशन को लागू करने के लिए और ज्यादा पुख्ता तरीके अपनाए हैं। तो एडिशनल चार्ज किसे दिया गया है इसका? उमा भारती को हटाकर यह दिया गया है नितिन गडकरी को। नितिन गडकरी है अब वाटर रिसोर्सेज के भी मिनिस्टर। इनमें से कौन सा देश है जिसने अभी अभी पहला एनिमल वेलफेयर बिल उसको कानून में बदला, इसको लागू करा है जानवरों को बचाने के लिए, उनकी रक्षा करने के लिए? ये इनका पहला एनिमल वेलफेयर बिल है। ये देश है लेबनान, जिसकी राजधानी है बैरूत और मुद्रा है लेबनीज पाउंड। आईडीआरबीटी ये एक मॉडल प्लेटफॉर्म डेवलप कर रहा है ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने के लिए। तो जो आईडीबीआरटी है ये कौन से ऑर्गेनाइजेशन की रिसर्च शाखा है, अनुसंधान की शाखा है? ये आईडीबीआरटी की फुल फॉर्म क्या है? Institute for development and research in banking technology, यानी बैंकिंग के अंदर ये डेवलपमेंट और रिसर्च करता है, अनुसंधान और तकनीक पे रिस्पॉन्सिबल है। तो ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की शाखा है। और अगर पूछें इसके डायरेक्टर कौन है, तो उनका नाम है ए एस राम शास्त्री और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर है उर्जित पटेल।
अभी अभी एक 16.68 मीटर ऊंचा मिट्टी का पुतला ये गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। ये दुनिया का सबसे ऊंचा पुतला है। ये कहां पे बनाया है, कहां पे बना है ये? ये बना है अभी अभी लुकास ब्रुगमैन ने बनाया है इसे। मैं रिपीट करता हूं, लुकास ब्रुगमैन नाम के व्यक्ति हैं, इन्होंने जर्मनी के अंदर बनाया है। और इससे पहले रिकॉर्ड भारतीय का था, सुदर्शन पटनायक का था। इससे पहले रिकॉर्ड उन्होंने पुरी में बनाया था, जिसकी हाइट थी चौदह दशमलव आठ चार मीटर, और ये सिर्फ नौ, नौ दिन में बना था सुदर्शन पटनायक द्वारा। लेकिन ये वाला जो है ये इसमें बनने में लगभग एक महीने का टाइम लगा है। लेकिन लुकास ब्रैगमैन याद रखिए जिन्होंने ये बनाया है। स्मार्ट एग्रीकल्चर कंक्लेव अभी अभी कहां पे हुआ? हमारे एग्रीकल्चर मंत्री हैं राधा मोहन सिंह, और ये अभी अभी हुआ नई दिल्ली के अंदर। इनमें से कौन सा देश है जिसने टोकन बेस्ड डिजिटल करेंसी का लॉन्च करके जो पैसा उठाते हैं वो बैन कर दिया है? यानी अब आप टोकन बेस्ड डिजिटल करेंसी का इस्तेमाल करके फंड्स रेज नहीं कर सकते। ये बैन किया है चाइना ने। चाइना जिसके प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग और राजधानी है बीजिंग। बीजिंग में हेडक्वार्टर है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का, जिसके प्रेसिडेंट हैं मिस्टर जिन लीकन, जो चाइना के पूर्व वित्त मंत्री थे। सुमरई तेते ये पहली महिला बनी है झारखंड की जिन्हें ध्यानचंद अवार्ड मिला है। ये कौन सा खेल खेलती हैं? ये खेलती हैं हॉकी, और ये हॉकी टीम की पूर्व कप्तान रह चुकी हैं। और ध्यानचंद आप जानते हैं हॉकी के जादूगर इन्हें बोलते हैं, और इन्हें झारखंड हॉकी का ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया गया है। और ये है मुख्यमंत्री रघुबर दास, और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं द्रौपदी मुर्मू। 2 सितंबर ये दिन डेडिकेट किया गया है कौन सी चीज के लिए? नारियल के लिए, मछली, गेहूं या कमल का फूल? तो ये डेडिकेट किया गया है Indian Institute of Food Processing Technology यानी IIFPT द्वारा कोकोनट के लिए। तो और कोकोनट का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर इंडिया में है केरल, केरला, और इसे वर्ल्ड कोकोनट डे के तौर पर देखा जाएगा, ऑब्जर्व किया जाएगा। और बस इसमें इतना याद रखना है। हमारी जो फूड प्रोसेसिंग मंत्री हैं वो हैं हरसिमरत कौर बादल, हरसिमरत कौर बादल। और हमारे जो कंज्यूमर अफेयर मिनिस्टर हैं वो है रामविलास पासवान। अभी अभी अंडर 12 कैटेगरी में वर्ल्ड कैडेट चेस चैंपियनशिप हुई थी ब्राजील में, उसमें 12 साल से कम उम्र की कैटेगरी में स्वर्ण पदक किसने जीता है? इनका नाम है दिव्या देशमुख, और ये इनका दूसरा वर्ल्ड टाइटल है। आप इन्हें देख सकते हैं मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस के साथ। अमेरिका का भारत में नया राजदूत कौन होगा? This is one of the most important question. इनका नाम है केनेथ जस्टर, डोनाल्ड ट्रंप ने इन्हें अपॉइंट किया है। कितने नए मंत्री हैं जो नरेंद्र मोदी सरकार के कैबिनेट में थर्ड रीशफल जो हुआ, अभी तीसरी बार कैबिनेट रीशफल हो चुका है, इसमें नए मंत्री कितने आए हैं? तो टोटल नए मंत्री हैं 9।
नौ मंत्री हैं। और कैबिनेट रिशफल में डिटेल में आपको बता चुका हूं, इस पर मैं दोबारा नहीं जाऊंगा, लेकिन याद रखिए अगर पूछें कितने मंत्री हैं जिन्हें कैबिनेट रैंक दी गई तो वो हैं चार। ये चार याद रखिए, Mukhtar Abbas Naqvi minority affair, Dharmendra Pradhan oil gas वगैरह, पीयूष गोयल, और पीयूष गोयल अब हमारे रेलवे मिनिस्टर बन गए हैं, और निर्मला सीतारमन जो रक्षा मंत्री बन गई हैं। चार कैबिनेट रैंक पे एलिवेट किए गए। कौन सा देश है जिसने इंट्रोड्यूस करा है एक नया कानून जिससे जो महिलाएं हैं वो बुर्का नहीं पहन सकती, महिलाएं बुर्का नहीं पहन सकती, ये कानून अभी अभी लाया है तजिकिस्तान। तजिकिस्तान की राजधानी क्या है? दुशानबे, और यहाँ की करेंसी है सोमोनी। अभी अभी एक लिस्ट रिलीज हुई है फोर्ब्स के द्वारा, इसमें दुनिया का सबसे, दुनिया का नहीं एशिया का, एशिया महाद्वीप का सबसे करप्ट, सबसे भ्रष्ट देश कौन सा है? तो ये देश है हमारा भारत। और टॉप फाइव कंट्री जो है इसमें वो वियतनाम है भारत के बाद दूसरे नंबर पे, फिर थाईलैंड है, फिर पाकिस्तान है और फिर म्यांमार है। ये हैं एशिया के पांच सबसे करप्ट देश। और ये दिया है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने, ये जो इंडेक्स है ये दिया है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने। अब आपसे एक सवाल पूछता हूं, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का हेडक्वार्टर कहाँ है? और एक ऑर्गेनाइजेशन एक और है एमनेस्टी इंटरनेशनल, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? दोनों कमेंट्स में लिख के बताओ। इनमें से पहली महिला कौन बनी जिनको डिफेंस पोर्टफोलियो मिला as a full time minister? इससे पहले इंदिरा गांधी थी, लेकिन उन्हें एडिशनल चार्ज मिला था प्रधानमंत्री बनते हुए, उन्होंने डिफेंस पोर्टफोलियो अपने पास रखा था, लेकिन as a full time minister पहली महिला है निर्मला सीतारमन। निर्मला सीतारमन। अब आप ये बताइए कि जो निर्मला सीतारमन है ये राज्यसभा की मेंबर है, कौन से स्टेट से हैं? ये कमेंट्स में लिख के बताइए। भारत के नए कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कौन बने हैं? ये पहले होम सेक्रेटरी थे, इनको रिप्लेस किया था राजीव गाबा ने, राजीव गाबा, और इनका नाम है राजीव महर्षि। राजीव महर्षि ये हैं भारत के नए सीएजी, और इन्होंने रिप्लेस किसे करा है? शशिकांत शर्मा को। और जो सीएजी होता है ये छह साल के लिए अपॉइंट किया जाता है, पांच साल के लिए नहीं, ये भी याद रखिए। छह साल या पैंसठ साल की उम्र जो भी पहले हो जाए। इनमें से कौन सा इंस्टीट्यूट है भारत का जो नाइन्थ नंबर पे आया है? ये लिस्ट दी शिमागो इंस्टीट्यूशन रैंकिंग वर्ल्ड रिपोर्ट ने। ये नाइन्थ किस चीज में है? पब्लिक रिसर्च इंस्टीट्यूशंस वाली लिस्ट के अंदर है। ये इंस्टीट्यूट है सीएसआईआर। सीएसआईआर मतलब council of scientific and industrial research, in short CSIR. अगर मैं ओवरऑल बात करूं, ओवरऑल 75 नंबर पे है, लेकिन पब्लिक रिसर्च इंस्टीट्यूशन की रैंकिंग में ये नाइन्थ नंबर पे है। और अगर पूछें कि सीएसआईआर के हेड कौन है इस वक्त, या जिसे बोलते हैं डायरेक्टर जनरल, तो उनका नाम है डॉक्टर गिरीश साहनी। इनमें से कौन सा राज्य है जिन्होंने जो armed forces special power act है यानी आफ्सपा, उसकी टेन्योर को एक्सटेंड कर दिया है, उसकी टर्म को एक्सटेंड कर दिया है पहली बार, और खुद ही करा इन्होंने, सेंटर से परमिशन नहीं ली इन्होंने। अभी तक ये सेंटर के ऑर्डर पे करते थे, अब इन्होंने खुद कर दिया है और छह महीने के लिए एक्सटेंड करा है। ये किया है असम ने। असम में सोनई रुपई, ओरांग, मनास, काजीरंगा, नामेरी, ये सब इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं। असम के मुख्यमंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल और गवर्नर हैं बनवारीलाल पुरोहित।
इनमें से कौन सा हरिकेन है जो कैरेबियन रीजन के अंदर अभी अभी आया है? कैरेबियन रीजन में इसका नाम है इरमा, और यह प्रभावित करेगा अमेरिका को, क्यूबा को, पुर्तो रिको को, बहामास को इत्यादि। अमेरिका में ये फ्लोरिडा वगैरह में और बहुत ज्यादा ताकतवर है, कैटेगरी 5 कहते हैं। फ्लोरिडा के इतिहास में इससे तेज आज तक चक्रवात कोई नहीं आया है। इनमें से कौन से देश के साथ भारत ने अभी अभी जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज करी है, लॉन्च करी है, जिसका नाम है सूर्य किरण? तो सूर्य किरण किसके साथ करते हैं? नेपाल के साथ करते हैं, नेपाल। और याद रखिए अभी जिस जगह पे हम कर रहे हैं उसका नाम है साल झंडी, साल झंडी। भारत और नेपाल के बीच में एक डिस्प्यूटेड एरिया है जिसको बोलते हैं कालापानी, और इसमें 350 ट्रूप्स होंगे दोनों तरफ से। नेपाल की राजधानी काठमांडू है जो सार्क का हेडक्वार्टर है। प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा, प्रेसिडेंट विद्या देवी भंडारी। गोल्ड मेडल अभी अभी किसने जीता? Commonwealth youth weight lifting championship जो गोल्ड कोस्ट में हुई थी ऑस्ट्रेलिया के अंदर, ये जीता उर्मिला देवी ने। कौन साम उर्मिला देवी ने 44 किलोग्राम वेट कैटेगरी के अंदर। दो कॉन्ट्रासेप्टिव अभी अभी लॉन्च हुए हैं भारत सरकार द्वारा मिशन परिवार विकास के तहत। कॉन्ट्रासेप्टिव होते हैं जो, अ, गर्भपात करते हैं, उनको बोलते हैं कॉन्ट्रासेप्टिव। इनका नाम क्या है? इनका नाम है अंतरा जो है इंजेक्टेबल, और दूसरा है छाया जो कि एक पिल है। तो आंसर है 1 एंड 2। और ये 9 स्टेट्स के अंदर लॉन्च करें हैं और साथ में दिल्ली के अंदर भी करें हैं जो कि एक यूनियन टेरिटरी है। इसमें हमारा टारगेट ये है कि जो टोटल फर्टिलिटी रेट है टीएफआर, उसे 2.1 हम, अ, करना चाहते हैं, कम करके 2.1 करना चाहते हैं। इनमें से कौन सा प्रोजेक्ट है जो जिसे यूनेस्को कन्फ्यूशियस प्राइज मिला है लिटरेसी 2017 के लिए, यानी साक्षरता को बढ़ाने के लिए कौन सा प्रोग्राम है जिसे ये मिला है? ये है एडुल्टिको programme, the citizen foundation Pakistan और फंडजा साउथ अफ्रीका। तो आंसर है ऑल ऑफ द अबव, तीनों को ये मिला है, तीनों को ये मिला है। नोवा ब्रिक्स समिट अभी अभी कहां पे हुआ था? ये मैं समझता हूं एक आसान सवाल होगा अब। ये हुआ जियामिन में। इसमें याद रखिए ये था नाइन्थ ब्रिक्स समिट, नाइन्थ। और इसमें, अ, 5 बैंक जिन्होंने एग्रीमेंट साइन किया है, ये ब्राजील का बैंक है जिसे बोलते हैं B N D E S, Brazilian development bank, अ, एक है एग्जिम बैंक ऑफ इंडिया, एक है चाइना डेवलपमेंट बैंक, एक है development bank of South Africa, और एक और बैंक है जिसे बोलते हैं नैश इकोनॉम बैंक। इन्होंने क्रेडिट लाइन एस्टेब्लिश करी है। आपसे ये पूछेंगे कि कितने बैंकों ने आपस में एग्रीमेंट किया, तो आंसर है 5। और अगर पूछें कि थीम क्या था, तो थीम था stronger partnership for a brighter future, stronger partnership for a brighter future. राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार अभी अभी किसे मिला है? राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार मिला है रिलायंस फाउंडेशन को। रिलायंस फाउंडेशन। नीता अंबानी जो है ये पहली महिला है भारत की तरफ से जो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की मेंबर बनी है।
शिरीष पाई का निधन हो गया, ये मशहूर क्या थी? ये काफी मशहूर मराठी कवि थी। सो आंसर है पोएट। और इन्होंने 5 मराठी हाइकू बुक्स भी लिखी हैं और यूनाइटेड महाराष्ट्र मूवमेंट की में भी इन्होंने पार्टिसिपेट किया हुआ है। एक ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनी है, फाइनेंशियल कंपनी है, जिसका नाम है यूबीएस। तो यूबीएस ने भारत का जीडीपी ग्रोथ फॉरकास्ट पहले बोला था 7.2% हम ग्रो करेंगे 2017-18 में, यानी फाइनेंशियल ईयर 2018 में। अब ये कम कर दिया है। कितना कर दिया है? अब कर दिया है सिर्फ 6.6%, क्योंकि हमारी इकोनॉमी काफ़ी कम ग्रो करी है इसीलिए अप्रैल से जून में। और दूसरी बात, अगर पूछें अगले साल यानी 2018-19 फाइनेंशियल ईयर 2019 में हम कितना ग्रो करेंगे तो 7.4%। इनमें से कौन सा राज्य है जिसने अनाउंस करा है कि पहली क्लास से लेके ग्रेजुएशन तक जितने भी सरकारी स्कूल हैं और एडेड प्राइवेट स्कूल हैं उनमें लड़कियों को शिक्षा फ्री, ये अनाउंस करा कर्नाटक की सरकार ने। कर्नाटक की सरकार ने अनाउंस करा है। और इसी तरह की स्कीम तेलंगाना ने भी अनाउंस करी हुई है, जहां पे किंडरगार्टन से लेके और पोस्ट ग्रेजुएशन तक, और पंजाब ने तो पीएचडी तक फ्री किया हुआ है। तो ये याद रखिए। नुमालीगढ़ रिफाइनरी जो है, इन्होंने अपना एक trial consignment 30 ton of diesel fuel का अभी अभी कौन से देश को भेजा है? नुमालीगढ़ रिफाइनरी, ये इन्होंने भेजा है म्यांमार को। म्यांमार को ये एक्ट ईस्ट पॉलिसी का हिस्सा है। हम म्यांमार में तेल भेज रहे हैं। और जो एन आर, एन आर एल है, इन्होंने वहां की एक कंपनी है परामी, परामी एनर्जी के साथ एक अनुबंध किया है। म्यांमार जो है इसकी राजधानी है नेपीडाओ। और यहाँ पे ये काफ़ी न्यूज़ में चल रहा है, रोहिंग्या मुसलमान का जो इशू है। म्यांमार की लगभग 4% आबादी मुसलमान है और वहाँ से जो रोहिंग्या हैं अपनी जान बचा के दूसरे देशों में भाग रहे हैं। इनमें से कौन सा देश है जिसने अभी अभी एक न्यूक्लियर टेस्ट किया है? न्यूक्लियर टेस्ट ही नहीं, इन्होंने एक हाइड्रोजन बॉम्ब का टेस्ट भी करा है। ये देश है नॉर्थ कोरिया। ये इनका, अ, न्यूक्लियर टेस्ट जो था 6 टाइम्स पावरफुल था इनके पुराने वाले से, और इससे अर्थक्वेक भी आया था जो 9.8 टाइम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था। इसकी राजधानी है प्योंगयांग, करेंसी है वॉन और लीडर है किम जोंग उन। इनमें से कौन सा विदेशी बैंक है जिसे आरबीआई से, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से परमिशन मिल गया है कि ये अपना भारत में स्वतंत्र रूप से अपनी सब्सिडरी स्टार्ट कर सकता है, अपनी ब्रांचेस स्टार्ट कर सकता है? ये बैंक है डीबीएस बैंक। डीबीएस बैंक के जो सीईओ हैं वो है पीयूष गुप्ता और ये सिंगापुर का एक बैंक है। September फर्स्ट टू सेवंथ, 1 September से 7वां September, ये कौन सा हफ्ता मनाया गया? ये मनाया गया national nutrition week. National nutrition week, और इसका थीम था optimal infant and young child feeding practices better child health. कहने का मतलब अगर जो नवजात शिशु है और जो यंग बच्चा है, अगर आप उसे ढंग से पोषण देते हैं तो उसकी हेल्थ अच्छी होगी। इनमें से कौन सा देश है जिसने एक एग्रीमेंट करा है ऑस्ट्रेलिया के साथ कि वो अपना जो मैरीटाइम बाउंड्री डिस्प्यूट है उसे सुलझाएंगे? ये डिस्प्यूट हुआ था ग्रेटर सनराइज गैस फील्ड को लेके। तो ये देश है तिमोर लेस्ते, तिमोर लेस्ते, जिसकी राजधानी है डिली।
एफडीए इन्होंने अप्रूव कर दिया है काइमरिया। ये पहला जीन थेरेपी ड्रग है अमेरिका में जो बच्चों के ऊपर काम करेगा और यंग एडल्ट्स के ऊपर काम करेगा। किस चीज़ से जो सफ़र कर रहे हैं, ये ड्रग किस चीज़ का है? ये ड्रग है ब्लड कैंसर यानी लुकीमिया का, लुकीमिया का। और इसको बनाया है कंपनी नोवार्टिस ने, जो स्विट्जरलैंड की कंपनी है। इनमें से कौन से भारत के शटलर हैं जिन्हें सिल्वर मेडल मिला men single Indian junior international grand prix में? शटलर मतलब बैडमिंटन खिलाड़ी। तो इनका नाम है राहुल भारद्वाज। राहुल भारद्वाज ने जीता सिल्वर मेडल और ये फाइनल में हार गए जिन खिलाड़ी से, थाईलैंड के खिलाड़ी हैं, उनका नाम है कनलावू कनलावूत वितिद सरन। डोरिस लुथार्ड ये तीन दिवसीय यात्रा पे भारत आई। ये कौन से देश की प्रेसिडेंट हैं? ये प्रेसिडेंट हैं स्विट्जरलैंड की। और हमने स्विट्जरलैंड से एक एमओयू भी साइन करा है रेलवेज के लिए। और स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न है और मुद्रा है स्विस फ्रैंक। इमोर्टल इंडिया नाम की एक किताब अभी भी लॉन्च हुई है, इसके ऑथर कौन है? ये क्वेश्चन है बुक्स एंड ऑथर से। इनका नाम है अमीश त्रिपाठी। अमीश त्रिपाठी। इनमें से कौन से देश की पार्लियामेंट है जिन्होंने एक कानून बनाया है जिससे वो लोग जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं या जिन पे क्रिमिनल ऑफेंसेस के केसेस हैं वो अब चुनाव नहीं लड़ सकते, कैंडिडेट के तौर पे वो कंटेस्ट नहीं कर सकते इलेक्शन। ये अभी अभी बनाया है कानून नेपाल की पार्लियामेंट ने, नेपाल की पार्लियामेंट ने। टीचर्स डे अभी अभी मनाया गया पांच सितंबर को। ये किस महान व्यक्तित्व का जन्म दिवस होता है? ये भारत के पहले उपराष्ट्रपति थे, वाइस प्रेसिडेंट थे, इनका नाम है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और ये भारत के दूसरे राष्ट्रपति थे। पहला भारत का खुद का बनाया हुआ स्नाइपर राइफल अभी अभी इसको अनवील किया गया, पहली बार दिखाया गया दुनिया को, इसका विमोचन किया गया राइफल फैक्ट्री ईशापुर में। तो ये कहाँ पे किया गया, कहाँ पे है ये राइफल फैक्ट्री ईशापुर? ये है वेस्ट बंगाल में, वेस्ट बंगाल में। और ये जो राइफल है ये ढाई लाख रुपए की है और इसका वजन है लगभग 6.7 केजी। 800 मीटर की दूरी में ये मार गिरा सकती है दुश्मन को। इनमें से कौन सा, कौन सी कंपनी है जिन्होंने अपना एक माइक्रो प्रोसेसर लॉन्च करा है जिसका नाम है राइजन प्रो? ये एक माइक्रो प्रोसेसर चिप है और ये हमारे जो डेस्कटॉप वर्क स्टेशन है भारत में उनमें काम करेगा। ये लॉन्च करा है एएमडी नाम की कंपनी ने। राजस्व ज्ञान संगम कॉन्फ्रेंस कहां पे हुआ था? राजस्व ज्ञान संगम ये अभी अभी हुआ था नई दिल्ली के अंदर और ये जॉइंटली ऑर्गेनाइज करा था सीबीडीटी ने और सीबीईसी ने। सीबीईसी के चेयरमैन है वनजा सरना, सीबीडीटी के सुशील चंद्र। आंसर है न्यू दिल्ली। इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिन्हें अभी अभी ऑनर किया गया इस ऑर्गेनाइजेशन को minister of state for personnel Jitendra Singh द्वारा, क्योंकि इन्होंने लगभग 2000 से ज्यादा पब्लिक ग्रीवेंसेस यानी लोगों की शिकायतें उनका निवारण करा सिर्फ तीन महीने के अंदर। ये ऑर्गेनाइजेशन है सीबीडीटी यानी central board of direct taxes, central board of direct taxes.
जॉमदे कैना, इनका निधन हो गया। ये कौन से राज्य के हेल्थ और फैमिली वेलफेयर मिनिस्टर थे? ये थे अरुणाचल प्रदेश के। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं पेमा खंडू। अरुणाचल प्रदेश और चाइना में एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी है तवांग, यहाँ की राजधानी है ईटानगर। और अरुणाचल प्रदेश जो है यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है दो, एक है नामडफ, इसको नामेरी से कंफ्यूज नहीं करना है, नामेरी असम में है, नामडफ अरुणाचल में है, और दूसरा है माउलिंग। इनमें से सोशल मीडिया कैंपेन कौन सा है जो सीपम ने लॉन्च करा है अभी अभी? और सीपम क्या होता है? इसको बोलते हैं cell for IPR promotions and management. IPR मतलब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, उसको प्रमोट करने के लिए जो शाखा है वो है सीपम। इंडियन ज्योग्राफिकल इंडिकेशन को प्रमोट करने के लिए सोशल मीडिया कैंपेन लॉन्च हुआ है। इसका नाम क्या है? इसका नाम है let's talk IP. Let's talk IP, क्योंकि आईपी से रिलेटेड जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो भारत में जो माहौल है वो उतना अच्छा नहीं है। और अभी अभी एक बंगाल का चावल है जिसे ज्योग्राफिकल इंडिकेटर टैग मिला है, क्या आप उसका नाम कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं? अभी अभी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने secretary of department of financial services किसे अपॉइंट किया, यानी नया finance secretary in the department of financial services किसे अपॉइंट किया है? इनका नाम है राजीव कुमार। राजीव कुमार। नेपाल ने अभी अभी एक यूएन असिस्टेंस पैकेज साइन किया है, यानी संयुक्त राष्ट्र संघ नेपाल को कितना पैसा देगा 2018 से 2022 तक, इन पांच सालों में। नेपाल को मिलेगा 635 मिलियन डॉलर संयुक्त राष्ट्र संघ की तरफ से। यूनाइटेड नेशन का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में, जहां यूनिसेफ का हेडक्वार्टर भी है, और यूएन के सेक्रेटरी जनरल हैं इस वक्त मिस्टर एंटोनियो गुटेरेस, जो पोर्चुगल के हैं। अगला क्वेश्चन बैंकिंग से है। तमिलनाडु मर्केंटाइल बैंक का मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ किसे अपॉइंट किया गया है? इस बैंक का हेडक्वार्टर है टूटीकोरिन में, तो इनका नाम है मिस्टर के वी राममूर्ति। इनमें से कौन सा विकेट कीपर पहला विकेट कीपर बना है वनडे क्रिकेट के इतिहास में जिसने 100 स्टंपिंग्स की हैं? तो इसका नाम है एम एस धोनी, भारत के एम एस धोनी, और इन्होंने अपने 301वें मैच में किया। अब ये पूछ सकते हैं कि ये आ, और क्या रिकॉर्ड्स बने हैं, तो ये भारत के छठे खिलाड़ी बने हैं जिन्होंने 300 मैचेस खेल लिए हैं वनडे में। और इससे पहले जो रिकॉर्ड था वो था कुमार संगकारा, जो श्रीलंका के मशहूर खिलाड़ी थे, उन्होंने 99 स्टंपिंग किए थे 404 मैच में। सीबीएसई की नई चेयरमैन कौन बनी है? तो चेयरमैन जो होता है, चेयरपर्सन एक ही बात होती है, जब वुमेन होती है तो फिर हम चेयर वुमेन लिखने के बजाय चेयरपर्सन बोल देते हैं। Central board of secondary education, इनका नाम क्या है? इनका नाम है अनीता करवाल। और ये किसको रिप्लेस करेंगी? आर के चतुर्वेदी को। आर के चतुर्वेदी को अब क्या बना दिया? नेशनल स्किल डेवलपमेंट एजेंसी का डायरेक्टर जनरल बना दिया, एनएसडीसी का। सरकार ने एक क्लाउड सर्विस प्लेटफॉर्म अभी अभी लॉन्च करा है एग्रीकल्चर रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, कृषि संबंधी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। क्या नाम है इसका? इसका नाम इन्होंने रखा है फार्मर जोन, फार्मर जोन, और इसको डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी यानी डीबीटी ने कंसीव करा है।
इनमें से भारतीय मूल के कौन से सिविल सर्वेंट हैं जिन्हें सिंगापुर का एक्टिंग प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है? इनका नाम है जे वाई पिल्लई। सिंगापुर की जो प्रधानमंत्री हैं वो हैं ली सियान लुंग, ली सियान लुंग। इनमें से भारत की तरफ से पहले खिलाड़ी कौन है जिन्हें national basketball league of Australia ने साइन करा है? एनबीए जो ऑस्ट्रेलिया का है उसने साइन करा है। इनका नाम है अमृतपाल सिंह, अमृतपाल सिंह। अहमदाबाद जो है उन्हें यूनेस्को का world heritage city officially declare कर दिया गया। विजय रूपानी जो है मुख्यमंत्री, उन्होंने इसको अनवील किया। तो दुनिया में कितने हेरिटेज सिटी हैं अभी? हेरिटेज साइट नहीं कह रहा, हेरिटेज सिटी कह रहा हूं। हेरिटेज सिटी है 250 और ये एशिया में तीसरा हेरिटेज सिटी है जिसे ये मिला है स्टेटस, और भारत में 36 वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। अहमदाबाद लेटेस्ट है और पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा वर्ल्ड हेरिटेज साइट है इटली में तिरपन, फिर है दूसरे नंबर पे बावन चाइना में। यूनेस्को का हेडक्वार्टर है पेरिस में। तो ये थे इस पहले वीक के, सितंबर के पहले भाग के करंट अफेयर। क्वेश्चंस की क्वालिटी बहुत अच्छी थी, मैं समझता हूँ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वीडियो होता है, फर्स्ट वीक का जो वीडियो होता है। इसका भाग दो कल आएगा इसी वक्त मॉर्निंग में लगभग ग्यारह बजे आपके पास। Thanks for watching.